नमस्कार दोस्तों, मैं आपका गाइड ओजांक। करंट अफेयर्स में आप लोगों को हमेशा दिक्कत आती होगी कि हमें कौन-कौन से टॉपिक कवर करने हैं, कैसे न्यूज़पेपर पढ़ना है, क्या topics हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं और यूपीएससी स्पेशली प्री में क्या डायमेंशंस कवर किए जाते हैं। तो चलिए आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको ये बताने की कोशिश करता हूँ कि करंट अफेयर्स में हमें सेक्शन वाइज क्या-क्या पढ़ना पड़ता है और जब आप कन्वेंशनल सब्जेक्ट भी पढ़ रहे हो जैसे history, geography, polity, environment, science, तो उसमें हमें कौन-कौन से पोर्शन करंट अफेयर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों मैं आपका guide Ojaank, director Ojaank IAS academy, आज शुरू करता हूं करंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट मुद्दे जो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। चलिए हम सबसे पहले शुरुआत करते हैं इन्वायरमेंटल रिलेटेड इश्यूज, यानी कि पर्यावरण से संबंधित महत्वपूर्ण विषय। तो पर्यावरण से संबंधित महत्व विष-, विषयों पर अगर हम बात करें तो सबसे पहले बायोडाइवर्सिटी और इकोलॉजी, यानी कि अगर हम पारितंत्र के बारे में बात करें, जैव विविधता के बारे में बात करें, सबसे पहले आपको टॉपिक यहाँ से कवर करना चाहिए। दूसरा है एनवायरमेंटल पॉल्यूशन, यानी कि पर्यावरणीय प्रदूषण पे आपको बहुत फोकस करके रखना पड़ेगा। जो भी अखबार में न्यूज़ आ रही है वो या इस बार के लिए इंपॉर्टेंट जो भी आपकी खबरें हैं वो आप यहाँ पे कवर करेंगे। नेक्स्ट वन है एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन, यानी पर्यावरणीय अवनयन, चाहे वो, अ, समुद्री प्रदूषण को लेकर, इस बार आपने देखा माइक्रोप्लास्टिक्स को लेकर समुद्रों में बढ़ता हुआ, अ, तेल के रिसाव को लेकर, तमाम ऐसी जो चीज़ें हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला, विश्व में जो पर्यावरण संरक्षण के लिए भारत और विश्व में किए जा रहे प्रयास, यानी एनवायरमेंटल कंजर्वेशन। तो आप जब भी कोई, अ, न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि इससे रिलेटेड न्यूज़ आ रही है। Next one climate and weather. अभी आपने देखा जैसे कि, अ, एक चक्रवात आया हुआ है भारत में और इसी तरह के तमाम जो है जलवायु परिवर्तन संबंधी, अ, खबरें आती हैं। अंटार्कटिका की बर्फ़ पिघल रही है, आर्कटिक पिघल रहा है, इससे related. Next one coral reef, यानी प्रवालों से संबंधित जो है वो खबरें होती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। और नेक्स्ट वन है इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिकल फेनोमेनन, यानी कि कोई भी जो भौगोलिक घटनाएं हो रही हैं, हाँ, कहीं तूफान आ रहा है, कहीं कुछ भी और हो रहा है, या कहीं पर जो है कोई खनन हुआ है, तो वो आपको यहाँ पर कवर करना पड़ता है। नेक्स्ट है आपका डिजास्टर एंड डिजास्टर मैनेजमेंट, यानी आपदा और आपदा प्रबंधन। अभी आपने देखा जो फेनी नाम का चु-, तूफान आया, उसको लेकर यूनाइटेड नेशंस का एक आउटपुट है कि इसकी वजह से भारत ने जो चेतावनी जारी की, बहुत त्वरित कार्य किया, उसकी वजह से कई लोगों की जान बचाई जा सकी है। तो डिजास्टर इंडिया में क्या है और डिजास्टर मैनेजमेंट को लेकर क्या खबरें आपकी आ रही हैं, ये आपको निरंतर जो है वो अपडेट करते रहना पड़ेगा। सो दोस्तों ये रही आपकी एनवायरनमेंट से रिलेटेड न्यूज़ जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए हम अगली हिस्से की बात करते हैं कि हमें अगले हिस्से पर और क्या-क्या काम करना पड़ता है। अब हम बात करेंगे सेकंड हिस्से पे, और वो है विज्ञान और प्रौद्योगिकी से संबंधित न्यूज़, यानी, अ, news related to the science and technology. एक अखबार आता है, suppose that Sunday the Hindu या तमाम और भी खबरें आ रही है, the Nature, Down to Earth, आप क्या-क्या उसमें कवर करेंगे। तो सबसे पहले स्पेस टेक्नोलॉजी, यानी अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी संबंधित जो खबर है वो आप इसमें कवर करते हैं, चाहे वो इसरो की कोई उपलब्धि हो, नासा हो या कोई भी और महत्वपूर्ण जो इसको लेकर एक इंपॉर्टेंट खबर आ रही है। दूसरा है बायोटेक्नोलॉजी, यानी जैव प्रौद्योगिकी से लेकर ये इंपॉर्टेंट एक खबर होती है। नेक्स्ट वन आपका जेनेटिक्स, यानी कि जो है वो जीन प्रौद्योगिकी से संबंधित खबर होती है, वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है।
अगला है हेल्थ रिलेटेड इशू, यानी कि स्वास्थ्य से संबंधित मुद्दे बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, राइट। और नेक्स्ट वन है डिफेंस रिलेटेड न्यूज़, यानी कि रक्षा संबंधित मुद्दे, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। जैसे सपोज दैट क्या हमारे यहाँ जैसे धनुष नाम का एक तोप शामिल किया गया, तेजस का शामिल होना, भारत इसमें बहुत अच्छा काम कर रहा है। इसके बाद है सिक्योरिटी रिलेटेड इश्यूज, चाहे वो साइबर सिक्योरिटी हो चाहे बॉर्डर सिक्योरिटी हो, दोनों से सुरक्षा से संबंधित जो मुद्दे होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो दोस्तों साइंस एंड टेक्नोलॉजी में आपको इतनी खबरें जो है वो कवर करनी है। जैसे ही आपका अखबार आता है उस पर आप ये टिक कर लीजिए, आपको यहाँ से अपडेट करना है और ये प्री के लिए यहाँ से टॉपिक, यहाँ से इशू जो है वो बहुत ज़्यादा बनते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए अगले हिस्से पे हम बात करते हैं और अगला हिस्सा हमारा है इकॉनमी। सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन आपके रन करते हैं, टफ होते हैं, बहुत ब्रॉडर सेक्शन है, वो है आपका अर्थव्यवस्था, जो कि प्री और मेंस दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम देखते हैं कि अब हम कौन-कौन से इश्यूज इसमें हम कवर करते हैं। पहला आपका ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, यानी कि आर्थिक समृद्धि और विकास से संबंधित मुद्दे, राइट। तो जो भी इससे रिलेटेड खबरें आ रही हैं, जैसे जीडीपी ग्रोथ को लेकर आ रही है, सरकार डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट कर रही है, तो कोई भी अगर आपकी चीज़ बन रही है उस पर आप तुरंत फोकस करेंगे। अगला जहां से ज़रूर जो है वो क्वेश्चन आता है वो है बैंकिंग और आरबीआई, यानी कि जो हमारा बैंकिंग तंत्र है और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट तैयार होता है। नेक्स्ट वन इंडस्ट्री, सर्विस और एमएसएमईज, यानी उद्योग, सेवा और लघु उद्योगों के बारे में बात हो रही है। आज के समय में ये बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण ये इनपुट दिया जाता है। तो इससे रिलेटेड अगर कोई न्यूज़ आ रही है, कोई नीति है, कोई पॉलिसी है, सरकार का कोई इनिशिएटिव है, वो आप तुरंत के तुरंत अपडेट करेंगे। साथ ही साथ पब्लिक फाइनेंस को लेकर बात होगी। पब्लिक फाइनेंस में आप टैक्सेशन और ब्लैक मनी, इसके बारे में आप बात करेंगे, यानी कि आप यहाँ पर बात करेंगे कर कौन से, जैसे जीएसटी लागू हुआ उसमें क्या दिक्कतें आ रही हैं, सरकार कुछ नया जो है वो बात कर रहा है, या ब्लैक मनी यानी काले धन को लेकर बात हो रही है, तो इस पर आप जैसे कोई न्यूज़ आती है आप इसको अपडेट करना शुरू कर देंगे। नेक्स्ट वन, हमारी जनसंख्या और जनांकिकी से संबंधित मुद्दे यानी डेमोग्राफिक इश्यूज काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। और आप जानते हैं कि भारत एक युवा देश है और युवाओं की एस्पिरेशंस बहुत ज़्यादा है, जॉब, तमाम इन सब चीज़ों को लेकर जो है वो आपकी खबरें यहाँ आती रहती हैं। अगला है वेरियस इंडेक्सेस, यानी कि महत्वपूर्ण सूचकांक, चाहे वो मानव विकास सूचकांक हो, भुखमरी सूचकांक हो, कुपोषण सूचकांक हो या तमाम मल्टी डायमेंशनल पुअर्टी इंडेक्स हो, आप ये जो इंडेक्सेस आते हैं वो लगातार आप अपडेट करते रहेंगे। नेक्स्ट आपके जो मुद्दे आपके अखबार में बहुत ज़्यादा सुर्खियां बटोरते हैं वो गरीबी से, समावेशन से, रोजगार यानी एम्प्लॉयमेंट से और धारणीय विकास यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट से रिलेटेड जो मुद्दे होते हैं। आप अगर ये मुद्दे पाते हैं आपके अखबारों में हैं तो आप इनकी कटिंग करेंगे, फाइल में लगाएंगे या इसके जो है नोट्स बनाना शुरू कर देंगे। चलिए हम नेक्स्ट बात करते हैं foreign capital, foreign trade and balance of payment, यानी कि हमारी विदेशी पूंजी से संबंधित खबरें, अगर हम विदेश व्यापार से संबंधित खबरें और हमारे भुगतान यानी संतुलन यानी बैलेंस ऑफ पेमेंट से संबंधित जो मुद्दे होते हैं वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसके बाद हमारा जो अगला खबर बन जाता है वो कैपिटल मार्केट और सेबी को लेकर रहता है, राइट। यानी कि अगर हम बात करेंगे तो कैपिटल मार्केट यानी हमारा पूंजी बाजार कैसा है और हमारा शेयर बाजार कैसा है। आपको पता है एफ I I के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, भारत में पूंजी बाजार का विकसित होना बहुत ज़रूरी है। सो ये एक ऐसा इनपुट है जिस पर हमें लगातार काम करते रहना पड़ेगा। नेक्स्ट वन है एग्रीकल्चर, यानी कि आप जो है वो कृषि को लेकर बातचीत करेंगे, राइट। तो एग्रीकल्चर बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा है, कृषि बहुत बड़ा सेगमेंट है। आपको पता है प्री और मेंस में निरंतर यहाँ से जो है खबरें आती हैं। नेक्स्ट है हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड इश्यूज, यानी कि अवसंरचना से संबंधित मुद्दे। अब अवसंरचना में रेलवे, सड़क, जहाजरानी यानी शिपयार्ड और आपने देखा होगा हाई स्पीड रेलवे, इन सबसे रिलेटेड जो खबरें आ रही हैं वो सभी आपको इंफ्रास्ट्रक्चर में कवर करनी पड़ेंगी, आपको इस पर विशेष ध्यान देना पड़ेगा। तो ऐसी कंडीशन में हम लोग जो देखते हैं वो ये है, ये प्रमुख खबरें हैं, इनकी आप डायरी बनाएंगे, इनकी आप जो है वो कॉपी बनाएंगे और इनको आप अपडेट करेंगे। और अगर आप ये नहीं कर पा रहे हैं तो दोस्तों मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपये में मैंने ये पूरे एक साल की जो खबरें हैं इनको मैंने अपडेट करना शुरू कर दिया है, क्लासेस में ले रहा हूँ। और अगर आप इससे लाभान्वित होना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं और एक महीने के लिए कक्षाएं तीस से पैंतीस घंटों में मैं इसको कवर करने का प्रयास कर रहा हूँ और इससे आपको बहुत बेनिफिट होगा। वो जो इस बार एग्जाम दे रहे हैं और वो जो यूपीएससी को समझना चाहते हैं कि करंट अफेयर जैसे बड़े मुद्दे को हम कैसे तैयार करें। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद है इससे आपको बहुत लाभ होगा और आने वाले जो मुद्दे हैं मैं अगले वीडियोस में शेयर करूंगा कि पॉलिटी या गवर्नेंस से रिलेटेड कौन-कौन से मुद्दे हैं जो आपको करंट अफेयर्स में तैयार करना चाहिए। तो, अ, इंतज़ार रहिएगा आप इस, अ, पर्टिकुलर नेक्स्ट वीडियो के लिए। आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं और यहीं से अपनी तैयारी को शुरू कर दें। धन्यवाद दोस्तों।